तो बताए पहला प्रश्ण पहला प्रश्ण यह है कि जो कंडिशन बनती है ना कंडिशन कैसे बनती है जीवात्मा की कंडिशन कैसे बनती है मतलब कि जीवात्मा कैसे काम करता है क्या क्या पूछना चाहरे है बनती बन करेट कैसे होती है जो हमारा जीवन है, जीवन चल रहा है तो वो कंडिशन के आधर पे ही चल रहा है, जीवात्मा की कंडिशन की कैसे बनती है और यह चाहरा है, जीव आत्मा कैसे बनती है, ऐसरीष कैसे घालृत करता है, स्रीष कैसे धारण करता है, यह सुछा चाहरे है. या आत्मा से जीव आत्मा कैसे बनती है, ये कुछ रहता है, क्योंकि देखो, पहले, जिसे एक पहला पीस होता है, बन पीस, जिसे आत्मा कहें, कुछ भी कहें, वो एक बन पीस है, वो एक, हर जीव आत्मा की अपना मूल है, एक, तो वू सही हम आत्मा कहते हैं बनपीस को और जीवात्मा हम उसे कहते हैं जो उस आत्मा से जीवात्मा बनती है और हम सरीर के अंदर जब वो जीवात्मा इक्तित होती है उस वकट जब हम अलग अलग भागों के सरीर में जो अलग अलग यूनिट हैं जैसे कि आपका हर्द है और आपका माइंड है इसके जो सरीर के भाग हैं इन में एक यूनिट हैं इनको हम बोलते हैं अंतर आत्मा जैसे आपने मुझे प्यास लगी, आपने मुझे पानी पिलाया, तो मेरी जीवात्मा या आत्मा तरप्त नहीं हुई, मेरी अंतर आत्मा तरप्त हुई, मेरी अंतर वाली आत्मा तरप्त हुई, तो अंतर आत्मा, जीवात्मा और आत्मा, तो आत्मा सिंगल पीस, जीवात्म आपका वो पीस जो कनेक्ट कर सकता है उससे वो से जीवात्मा कहते हैं और जो अंतर आत्मा आपकी हैं वो यूनिटों के पीस यूनिटों में जो है ये यूनिटों का एक अध्यक्ष जाये और को एक मतलब एक IC सुप्रीम की जाये उसे हम कहते हैं अंतरात्मा तो जैसे हमने खाना खाया तो हमने बोला कि पेट भर गया तो बोला कि भाई आज में इतना अच्छा खाया मेरे मन पसंद खाना मिला तो मेरी अंतरात्मा जो है खुश हो गई प्रसंद हो गई तो यह अंतरात्मा वाले पीस हैं जीवात्मा कैसे स सब्सक्राइब दूनों समझते हैं उसको जो शुक्षम होता है। बहुत शुक्षम होता है उसे हम जीव कहते हैं आत्मा उसमें इसलिए जोड देते हैं क्योंकि वह वनपीस वाले का शुक्षम रूप है उस छोटा बिंदू है यह बड़ा अंडा और एक अंडे का छोटा रूप तो अंडा का एक चोटा एक बड़ा तो जो बड़ा है वो उसका छोटा है मगर वो जो हम जिसे आत्मा कहते हैं जो बनपीस है उसे आत्मा कहते हैं वो किसी से उसका कोई निरलेप है उसमें किसी तरीके का कोई ना तो उसमें अनुवभ है ना उसमें कोई कुछ भी नहीं उसके अंदर उसमें कुछ नहीं है और वो अपने निश्चिन्त अपने ही उसमें पड़ा हुआ है मगर जीव निश्चिन्त नहीँ। ना तो निशिंत है और ना वो शीज को मानता है जीव छोटा है वो जीव जो है प्राकरतिक के साथ मिल करके इस प्राकरतिक इस ब्रमांड में मिल करके साकार निराकार के साथ मिल करके बहुत सारे कारे करता है इसलिए वो अपने को इस्टेबलिस कर सकता है बड़ा छोटा हो स करता है यह सारी जीव आत्मा की किरिया कलाफ है कि वो जीव आत्मा अपने को अगर हम जीव आत्मा है हम खाना नहीं खाए तो खतम हो जाएंगे हम जीव आत्मा है हम अच्छा-चा भोजन कर रहे हैं बोडी डवलब कर लेंगे तो जीव आत्मा है यह जीव आत्मा यह काम कर तो जीवात्मा यह करती है, यहाँ पर जो जीवात्मा कर रही है, इसमें उसको करतापने का जो भाव है, वो यह करता नहीं है, is karta उसके जो बाहर से परमात्मा की सक्ति उसे नियंतन कर रही है कंट्रोल कर रही है वो उसकी वारी सक्ति यह मुसीपिसे पर फिर आ गए तो इन दोनों ko मिलकर के जो चीज बनती है वो इस संसार की चीजें हैं चीजें पेड़ रहें पॉर्थिली है आकास अधंगाय बहुत सारे आपके सौर मंडल है एक नहीं है बहुत सारे सौर मंडल है तो इसमें बहुत सारी चीह जो बनती है और इसमें पहाड पत्थर जो कुछ भी बनता है सब ये जीव आत्मा की सारी वो है मगर इसमें सत्ता इखट्टा करने की जो परमात्मा है वो ये काम नहीं कर सकत वो ये काम नहीं कर सकता और जीव ये भी ये काम नहीं कर सकता ये दोनों मिलकर के ये काम करते हैं तभी एक रिजल्ट आता है जैसे आप बैठे ये रिजल्ट है मैं बैठा हूँ ये रिजल्ट है किसका जीवात्मा परमात्मा का तो दोनों का ये रिजल्ट है अब सवाल ये खड़ा होता है आखिर ये जीवात्मा परमात्मा हमने यहां बता दिये जो आपका सवाल था मैं उसी तुझे जाता हूं थोड़ा कि जीवात्मा ये गिंती है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस गिंती है ये इस्तित है फार्मूला जो है वो अपने में अलग एक जगे पे है वो फार्मूला वो फार्मूला अपने में कारेदत है ये इस्तित है ये फार्मूला जब फार्मूला क्या है प्लस माइनस प्लस माइनस फार्मूला है इधर जीवात्मा इधर गिंती इस्टेबलिस हैं, जीवात्मा गिंती है, परमात्मा फार्मूला है, तो परमात्मा फार्मूला है, जीवात्मा गिंती है, ये दोनों अलग-अलग हैं, कुछ नहीं हो सकता, इसमें कोई कार्य हो ही नहीं सकता, क्या होगा, कि इस गिंती के साथ, इस फार्मूले को संबंद ब आना पड़ेगा और जैसे ही गेतमा आएगा तो two plus two equal to four. परणाम आगया. अब परणाम आप बेठी वे परणाम भाइसा बैठी वे परणाम मैं बैठायू, यह परणाम है, किसका जीवातमा का और परणामा का, फार्मूले का, फार्मूला जैसे ही हटा, जीव नहीं खतम होता है बॉडी में, लास में जीव रहता है, फार्मूला ही सिर्फ रुकता है, फार्मूला एक तरीके की सांस है, तो जो सांस की प्रक्रिया रुकी, इसमें सब जीवानों है, सब की जिन्दा होती है, इसके अंदर है गिंती इस्टब्लिस है फार्मूला आपका रुपता है हटता है और जुड़ता है हटता है जुड़ता है फार्मूला हट गया है और कुछ नहीं है बाकी आपका प्रणाम में जीव है लास में जीव होता है कहीं जीव आता जाता नहीं जीव कहीं पर भी आता जाता नहीं ये बहुत बड़ी ब्रांती है, जीव इस ब्रमांड में हर जगे पे जीव है, हर इतिती में जीव है, नानाप्रकार जीव है, जहां पे जिस चीज की जरूर्थ होती है, जीव अपने को बदल करके उसी रूप में आ जाता है, बन जाता है, वही रूप धारण कर लेता है, य यह बहुत बड़ी एक भ्रांती है कि ना इसमें से जीव निकल गया, निकलेगा जब जब इस्पेस खाली होएगा, कोई चीज ब्रमांड है, ब्रमांड में छोटे बड़े छोटे बड़े सब जीव भड़े होए, आप अगर चल रहे हैं, तो आप हवा में चल रहे हैं, हवा में जो जीवानों को साइड करके चले हो आप, उसमें बहुत सारे जीवानों खतम भी हुए, मरे भी हैं, ऐसा नहीं है, बदलते भी हैं, तो यह चीज आपको समझनी पड़ेगी, कि जो जीवात्मा है और परमात्मा है, यह दोनों मिलकर के क्रेटिंग होती है, मगर अ आएगा तो हम उस एक पीस पे ही जाएंगे और इस फार्मूला को अलग यह फार्मूला समझ में आ जाएगा एक पीस में चले जाएंगे तो जो एक पीस में चले जाएंगे वहाँ पर यह सब सिस्टम नहीं होता वहाँ पर यह सारा कालपनिक है यह कुछ भी नहीं होता वो सिंगल पीस है सिंगल उसमें उसमें एक चेतन पावर है एक पीस में चार भाग है उसके एक भाग में चोटा सा पीस है बहुत जटके से लगता है और जटके से छुटता है तो यह उसमें बस एक ही चेतन पर करिया ह और इसमें ना कोई आवाज है, ना कोई लाइट है, कुछ-कुछ नहीं, वहां कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो उसे इसमें जो बुद्ध जी बोल रहे हैं, वो ये कह रहे हैं, कि ये जो जीवात्मा और परमात्मा और अंतरात्मा और ये वात्मा ये जो इतना सार कि जान लेके तू बैचा है ना, तू ऐसा कर, इस से तो अलग हट जा. यही बात है, इस से तू अलग हट. और अलग हट करके तू अनात्म रूप में आ और आ करके जहां है, जैसा है, खुश रहे. यह उनका संदेश है. तो यही संदेश इसी प्रकार का, मैं भी यही कहता हू कि यह सब जहमेले हैं आप पताई और जो बुद्धिसम में एक बहुत अच्छी धारणा है अनात्मा की तो यहाँ पर जो योगिक साइंस में शरम जी बता रहे हैं आत्मा उस आत्मा की बात कर रहे हैं कि जो हम अपने आपको समझते करता मैंने यह किया मैं ही सब कुछ कर रहा हूं मैं सांच ले रहा हूं सब को सारी चीज़े जो अंदर मैं का भाव हमेशा है करता की तरह है तो इसको हम आत्मा समझते हैं कि हम आत्मा है तो बद्ध ने कहा कि आत्मा नहीं आत्मा से अनात्मा की तरफ जाना है क्योंकि जो सकता है इश्वरिय सत्ता है वहां पर कोई मैं का भाव नहीं है वहां पर कोई केंद्र नहीं बनावा कि मैं कर रहा हूं मैं सब कुछ हो रहा हूं मगर बिना इश्वरिय सत्ता कि कुछ भी नहीं हो रहा है तो असली जो सत्ता है वह अनात्मा की सत्ता है वहां पर आत्मा वाला भाव है मैं का बॉद्धीजम की बात करते हैं बुद्धीजम में जो बोने का ठंऍक है जो शब्दों को अर्त बढा़ को यह को जिसको की कोई बोड़ नहीं वहां पर कोई एक प्सपीरेंस नहीं कुछ नहीं हो वही रियल है ठीक है और उसी से सारी चीजें उसी से सबता है बी तो योगिक साइनस में श्रम जैस उसको आत्मा कहा रहे हैं अगरे जमस्पीह तो उसको अनात्मा को नहींक करना है मुझके यह प्लानी करने कुछ नहीं हमाँ पर कोई experience नहीं नथीं और बुद्धिजब में एक धारना है शुन्यत्व की शुन्य तो भगान बुद्ध उस इस्थिति को बोलते हैं शुन्य की स्थिति पहाँ पर ना कोई करता है ना को experience जब experience ही नहीं है तो करता कहां से होगा मगर सब्था वही है बिना उसके न्हीं और जीव की सब्था है तो आपको जो प्रसन था बुद्धिजब को लेकि कि पुद्धिजन में ये कहा गया कि sense करने वान नहीं कोई कोई नहीं है क्योंकि करने वाले कौन है वह एक है वहां पर को मैं का भाव नहीं है, कोई एक्स्पीरेंस नहीं है, कोई प्रोग्राम नहीं है, कोई प्लानिंग नहीं है, कोई शुल सकता है, क्योंकि उसके अलावा कुछ है नहीं, वो किसी और को जानता नहीं, अपने अलावा, तो जब उसके अलावा कोई है ही नहीं, तो जा तो वो रिजल्ट है तो वो रिजल्ट आया कैसे हम इस रिजल्ट कैसे आया है दो का कॉंबिनेशन हो रहा है िखाry जो 24 हुजकें हो जाते हैं तो इसमें जो भी हम करते हैं तो पुछ तो बनता हो अब उच्कि आधार पर पुछतो तो Calming करते होंगे नए प्रोग्रायमिंग होती है वह तो जिवात्मा की hun की है ठीक है सब्सक्राइब भी बरहें कर रहे हैं सिस्टम सम्हें बात कर रहे हैं कंप्यूटर बाद कर रहे हैं ठीक तो उसके अन्दर प्रोक्राइब रिदी कोई मिनीटीm इस ज defensive आनद आता प्रोग्रामिंग यह थो डि़ Church तो वो प्रोग्राइमिंग है, सारी प्रोग्राइमिंग उसकी है, प्रोग्राइमिंग कहां से स्टार्ट होती है, मैं के भाव से, कि मैं हूँ, यहां से यह पहला प्रोग्राइम हो उसका, पहले प्रोग्राइमिंग वहां से स्टार्ट होती है, तो जब मैं हूँ तो मेरी इ मात्राएं बनेंगी ग्यानेंद्रिया बनेंगी कर्मेंद्रिया बनेंगी बाहर वेस्था होगी तो जिवात्मा के अंतर प्रोग्राइमिंग होती है मैं भाव के आने के कारण ठीक है और उसका जो मैं भाव जागृत कैसे हुआ है उस इस्वरिय सप्ता के कारण जागृत हु तो इस प्रोग्राइमिंग के ऊपर और प्रोग्राइमिंग आती है और प्रोग्राइमिंग और पुरा जल पसर जाता है में राउंट में है उसकी जो सप्ता है बहुत यह वाइब्रेशनल और तो उसके उनुषार व्य å कुन सब में अलग अलग है प्रकृतिक जितने वी चीजे हैं सब में अलग अलग है आपके अलग हैं मेरे अलग है परिस्थित्यों को अन्सार परिस्थितियां भी अलग अलग हैं तो यह है किसलिए इतने वराइटी है मैं आप जो है ना आप कहरें कि मैं सुबह उठता हूं और यह ऐसा करते हैं आप एक काम करिए अभी आप थोड़ा अपने दिमाग को मैंड जो है ना समझने की सक्ती को थोड़ा सा आप मेरे सब्दों पे लगाईए अभी समझ में है यह चीज की हुई है नया नहीं कि कर रहा है कोई भी चीज नई नहीं है पहल पहली पहली धार्णा आपकी यह होनी चीए कि जो कुछ भी आप कर रहे हैं यह नई चीज नहीं है यह आपने आवाद नहीं आ रही हैं आवाद नहीं आ दिश्या आवाज आ रही है आवाज आ रही है आवाज आ रही है नहीं प्रोग्राम उनका रुग गया वो उनके करण आवाज में आ रही है आवाज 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 मेरा ये कहना से कि आपने कहा कि ये काम हम सुबह उठते हैं हम करते हैं मेरे दिमाग में ये चीज़ नहीं आती, मेरे दिमाग में ये चीज़ आती है कि आप किये हुए को ही कर रहे हैं, आपने ही पिछले जब कल्यूग आया था और दिन संडे था और संडे को इसी तरीके से प्रोग्राम आपने बनाया था, ये इसी प्रोग्राम को आप कर रहे हो किये हुए को कर रहे हो इसलिए वो कह रहा है कि करने वाला कोई नहीं है मैं दूसे तरीके साथ को भुलता है दूसे तरीके से वोलता हम ये आपको गाने सुनने है तो आप दस लाग गाने जिन्दीजी में सुनेंगे या 10 क्रोड सुनेंगे तो आपको ये हर गाना नया लिए घाना जो सुना हुआ भूल जाओगे नया गाना जो आएगा वो आपको अच्छा लगे गा. जब आपके 10, 20, 50,000 हो जाएंगे न तो सब पीछे के साफ हो जाएंगे. हर गाना नया लगेगा. तो बोलीए? जगे रहा कि ये मैंने सुबह उठकर के किया है किया नहीं है ये तो आपने पिछले हर कल्यूग में किया है वो इसी को कर रहे हो जो आपने पिछले कल्यूग में सुबह साम उठकर के जो काम करे जिस तरीके से आपने वीडियो बनाए जिस तरीके से आपने ये आवाज बंद बनाती मैं आपको दुसरी वाद समझाता हूँ, एक सतिया बनाते हैं, इसे करके सतिया बनाते हैं, दरवाजे के उपर, जब कहीं सुभकाम में बनाते हैं, तो अगर उनको पुछे है भाईताब है क्या चीज़, तो बोलेंगे कि ये सतियुग है और ये त्रेता है ये द्वापर है ये कलियुग है बोले भाई सब फिर कलियुग के बाद बोलता फिर सतियुग है तो इसका मतलब क्या रिपीट हो रहा है ये बोला हाँ ये रिपीट होते हैं तो फिर इसका मतलब जब ये रिपीट हो सकते हैं तो आज कित बोलूगा यही सब्सक्राइब नहीं है नहीं को रिपीट करने में इतना टाइम है कि हर चीज नहीं दिखती है कि मैं सुझे उटाता मैंने खाना काया मैंने नाथता किया यह चीज हमें दिख रही है इसलिए करने वाला नहीं है, हुआ ही कुछ नहीं है, एक्सिडेंट हुआ है, दुरगटना गटी है, मंगर यह तो गटी हुई थी पिछले कल्यूग में, तो इस कल्यूग में गटी है, तो यहां करने वाला नहीं है, यह तो इस्तित है, तो किसी चीज इस्तित को करेगे कोई कौन करेंगा, जो चीज इस्टबलेस है, उसे करेगा कौन? इसलिए करने वाला नहीं है. यह यह चीज जो आपने सवाल बताया था ना, उसके मैंने दो तरीके से आंसर दियाए, अभी एक तरीके से, अब उदर आपने फार्मूले से और गिंतियों से मैंने समझाया था आंप किया नहीं किया नहीं किसी ने करने वाला नहीं है हां अगर आप इसी वकत कहते हैं तो इसी वकत मेरे थपड मारोगे तो मैं तो इन्होंने किया मेरे थपड मार दिया इसको तो करने वाला कहेंगे मगर यह तो लांग टाइम में देखेंगे ना तो यह तो थपड मारा गया थ प्रोग्रामिंग पहले हो चुकी है अभी जो प्रोग्रामिंग प्रोग्रामिंग बनाने में सजक्ता रखनी है नई प्रोग्राम को हम नया समझते हैं कि हम ने किया प्रोग्राम तो पहले बना हुआ है गिंती वही दस नई अलग से और उसमें नई जोड़ी जा रही है पूरा नहीं है प्रोइमिंग पाता नहीं चल रहार자는 हमें एसा सुना है कि जब जब शरीरमन का भूस्ती होता है तो जो जो कंडुचण जो परमात्मा जो जिवात्मा सब्की कंडिसन जो अस्तित्तव में जाती है तो उसके आधार पर नया सरीमन मिलता है ऐसे हमने सुना है मैं ठीक भी है सुना है अच्छी बात है ठीक भी है तो वो चीज बैसे ही स्थित है बैसे ही स्थित है कि ये खतम होयेगा नया चलिश आयए आएगा यह फिर ऐसे बनेगा इसके करम ऐसे रहेंगे यह सब कुछ सारा मिला के स्थित्र है। सारा मिला के यहीजा तो मैं भी द aten't मैं कोई गिंतई भी इस बर्मांद में माल मटल है जितना आप देख रहे हो मेरी लास है, मेरा नया जीवन है, मेरे करम है, मेरे उसमें संखार है, मेरे उसमें संबंध हैं यह सारा ताम जहाम हैं यह सारा मालमटेल है यह सारा इस्तित है तो इसलिए वो कहते हैं कि यह थोड़ा विचार हटा करके और एक बार अपने अंदर में यह बाहर की सिती में ना कि हमने क्या किया, यह नया काम शुबह ड़ए अंदर में रहें, अंदर कैसे रहें, वो उस पे ही ज़्यादबाव ड़ा डालना चाहिए, अंदर रहनी की बात रखनी चाहिए. मैं आपको एक जीता जाता छोटा सा उदहान बताता हूं जिससे आपको समझ में आएगा मैं दिल्ली में रहता हूं मेरे पिता जी बरेली में रहते हैं उनकी तवित खराब हुए मैं पहुंद नहीं सकता था मैंने उनको फोन किया कि मेरी फोन दो समझते हैं सुन सकते हैं गिंदा नहीं रहेंगी यह भाई ने बोला मैंने खिकर तो बहुत बड़ी तोप नहीं कर रहे मर राम भी गए और मर से संकर भगवान भी गए सब मर गए जो भगवान अपने पर देते वो भी मर गए तो तुम कोई नया काम नहीं कर रहे हो मरना हमने भी सबने मरना यह कोई नया काम नहीं है मुझे मगर एक बात बता देना जब तक मैं दिल्ली पहुंचूं बरेली पहुंचूँ दिल्ली से एक बात बताना कि मरने के समय और मरने से पहले अंदर क्या हो रहा है अंदर की स्थिति क्या है ये मैं आके पूछूँगा और जब हम गए गिंदा रहे उसके बाद वो 24 साल जीए और 106 वरस की आई में खतम हुए और एक हप्ता पहले उन्होंने बोल दिया कि मुझे खाना पानी कुछ नहीं चाहिए मुझे सिर्फ गंगा जल खाली दो पीने के लिए अब मेरा समय पूरा हो गया तो संडे को बताया था और अगले संडे को अच्छे तित्या थी सवा 11 वजे उनके प्रान छूट गए तो एक बंदे ने जो पहले मर रहा था अंदर ज cuestión करके उसके बाद अंदर जहांकने के बाद रिजर उनका यह निकला कि उसके बाद उन्होंने बोलना बंद कर दिया अगर उनों को आपने चावल देदे तो चावल आपके गए, खा लिए उनों, अगर दाल देदे तो दाल ही पी गए, वो कभी ना चावल में दाल मांगते थे या बेट नहीं करते थे, बेट नहीं करते थे, बोलते नहीं थे, बोलना बंद कर दिया था उनों, और चोविस साल तक नहीं बोले हो, यह कैसे हुआ, अंदर जाने से हुआ, तो यह मैंने आपको उदाहर दिया यह, और बताईए अबी, हो गया, समय होने वाला है समय भी, और और कुछ प्रसन है, कुछ छोटा प्रसन है, चोटा प्रसन है तो सतिंदर से अप्समुची लीजी, चोटा प्रसन तो बस यह सरमा जी ने कह दिया ना, यही था अच्छते, अच्छत, एक ही सेंटेंस में, समझ में आ गया, एक ही सेंटेंस में कह दिया जारा, प्रसन ही खतम हो गए, हम आपको, हम आपको कोई भी कनफिजन होगा, तो मैसेज कर देंगे, मैं तो आपसे उपर वाले जुआ करता हूँ, कि आपके परसन ही खतम हो जाए, बहुत बढ़िया रहे गाए, इसलिए निवारन होता रहेगा, ठीक है जी, नमचे नमचे अच्छा, बार बार अपने मिलते रहेंगे, परसन उत्तर मिलते रहेंगे, इसलिए निवारन होता कि गजी नमचे जी!